BPSC teacher set practice. Question number एक है, चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो एक का आंसर बी हो जाएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में फाह्यान भारत आया था और हर्षवर्धन के शासनकाल में ह्वेनसांग भारत आए थे। क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे, सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या किसने करवा दी थी? तो दो का आंसर ए हो जाएगा, औरंगजेब ने। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे, अठारह सौ सड़सठ में पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना किसने की थी? तो तीन का आंसर बी हो जाएगा, महादेव गोविंद रानाडे ने की थी। क्वेश्चन चार देखेंगे, अठारह सौ अठहत्तर में native press and political association का सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया था? तो चार का आंसर हो जाएगा डी, कलकत्ता में। क्वेश्चन पाँच है, सविनय अवज्ञा आंदोलन किस समझौते के बाद बंद हुआ था? तो किस समझौते के बाद बंद हो गया था? तो पाँच का आंसर बी हो जाएगा, गांधी इरविन समझौते के बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन बंद हो गया था। क्वेश्चन छः देखेंगे, महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन कब कब किया गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन कब किया गया था? तो उन्नीस सौ बयालीस में। तो छः का आंसर बी हो जाएगा। सात नंबर देखेंगे, ब्रिटिश शासनकाल में भारत में धन प्रवास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो धन प्रवास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो सात का आंसर बी हो जाएगा, दादाभाई नौरोजी ने। क्वेश्चन नंबर आठ है, भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? तो भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? तो तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को दी गई थी। तो आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ देखेंगे, जय हिंद का नारा किसने दिया था? जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो नौ का हो जाएगा डी, सुभाष चंद्र बोस ने नारा दिया था। भगत सिंह ने क्या नारा दिया था? इनकलाब जिंदाबाद। क्वेश्चन नंबर दस है, माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ निम्नलिखित में से किसकी आत्मकथा है? ये महात्मा गांधी की आत्मकथा है, तो आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, चौदह नवंबर किनका जन्म दिवस है? तो चौदह नवंबर पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म दिवस है, जिसे बाल दिवस के रूप में मनाते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनतालीस में किस पार्टी का गठन किया था? तो उन्नीस सौ उनतालीस में किस पार्टी का गठन किया था? तो ये फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। तो बारह का आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, उन्नीस सौ सोलह में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता उन्नीस सौ सोलह में अंबिका चरण मजूमदार ने किया था। तो आंसर हो जाएगा इसका बी। क्वेश्चन चौदह है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो उन्नीस सौ तीस में। तो आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन पंद्रह है, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था। तो आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे, गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। तो आंसर सोलह का बी हो जाएगा। आज के लिए हम इतना ही रखेंगे। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगेगा, प्रश्नों का ये सेट अच्छा लगेगा तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हम अगर आप लोग को अच्छा लगेगा तो हम ये एक सौ बीस प्रश्नों का सेट स्टार्ट करेंगे और बहुत तेज़ी, ज़्यादा समय नहीं लेंगे, ज़्यादा नहीं दस से बीस मिनट में पूरा एक सौ बीस क्वेश्चन का डिस्कशन करवा देंगे। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।